हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel and welcome to another episode of Ramzan vlog. तो आज हो गया है थर्टीन रोज़ा, तेरह रोज़ा हो गया है, पता ही नहीं चला। तो आज संडे है और अभी हम जा रहे हैं ज़करिया स्ट्रीट, सामान देना है, गांव भेजना है सामान। ईद का कपड़ा मैंने लिया था, लास्ट व्लॉग में आप लोग को दिखाया था। तो बस वो देने जा रहे हैं, मेरे सास ससुर को भेजना है गांव में, तो हम डाकिया से भेजते हैं, तो उनको देने जा रहे हैं। वैसे दिन में जाने का मन तो नहीं है, रोज़ा रख कर है, बट फिर भी दिन में ही जाना पड़ेगा क्योंकि शाम में जाएंगे तो फिर वो चले जाएंगे। तो इसलिए अभी जा रहे हैं ज़करिया स्ट्रीट, वहाँ से कुछ काम भी है, कुछ कपड़े लेने हैं वो लेंगे। और उसके बाद ज़ूडियो भी जाना है, मैं शाम में ज़ूडियो जाने वाली हूँ। तो ज़ूडियो का क्या कलेक्शन है वो मैं दिखाऊंगी एंड बच्चों के लिए थोड़ी बहुत ईद की शॉपिंग करनी है और I think मुझे थोड़ा बहुत फैब्रिक भी लेना है, तो वो भी बस वो सब। टीवी नज़र आ रहा है पीछे, थोड़ा बहुत गंदा होगा <laughs> टीवी, प्लीज़ इग्नोर करिएगा उसको। अभी मेरे हस्बैंड गए हुए हैं नमाज़ पढ़ने के लिए, नमाज़ पढ़ के आएंगे तो हम निकल जाएंगे। तो बस अभी मैं भी जा रही हूँ नमाज़ पढ़ने, नमाज़ पढ़ के जल्दी से निकलते हैं।
ओके, तो मैंने ज़ोहर की नमाज़ पढ़ ली है और अभी हम रेडी हो गए हैं जाने के लिए। तो ये है सामान जो कि हमें देना है गांव भेजने के लिए और ये रहे मेरे हस्बैंड। तो चलते हैं। तो मैं पहुंच चुकी हूँ मार्केट में। तो मैं यहाँ से कुछ फैब्रिक ले रही हूँ जिसका गाउन मुझे बनाना है अनाबिया के लिए ईद का। और मेरे हस्बैंड गए हुए हैं सामान देने के लिए जो कि गांव भेजना है, तो डाकिया के हाथ से ही हम भेजते हैं, तो बस वही देने के लिए गए हैं ज़करिया स्ट्रीट में। और यहाँ पे मैं सामान ले रही थी। उसके बाद मैं आ गई थी चूड़ी की शॉपिंग करने के लिए। तो आज मैं चूड़ी ले रही हूँ, ईद की जो भी चूड़ियाँ लेनी है मुझे वो सब मैं आज ले रही हूँ, क्योंकि बाद में फिर बहुत ज़्यादा भीड़ हो जाती है तो मुझे लेने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। तो ये कुंदन के कुछ सेट आए हुए थे, न्यू कलेक्शन था, और ये मल्टी कलर, तो मुझे मल्टी कलर बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था इसलिए मैंने ले लिया। कुंदन वाले मैंने बाद में सोचा है लूँगी। और ये रही, मैं घर आ गई हूँ, नमाज़ भी पढ़ ली और वेदर भी बहुत अच्छा हो गया था। बट जब हम गए थे तो वेदर बहुत ज़्यादा ख़राब था और बहुत ज़्यादा धूप थी। और अभी कुरान शरीफ भी पढ़ लिया है। और आज की इफ्तारी है पड़ोसी से आई है, तो पड़ोस वालों ने आज इफ्तार भेजी है। और तो बस ये है इफ्तार। आज मैंने कुछ भी नहीं बनाया था, ऊपर से आया था, हमारे ऊपर में जो फ्लोर है उस पे रहते हैं वो लोग, और बहुत ही अच्छा से इफ्तारी उन्होंने बनाकर भेजा है। सो अगर आप व्लॉग देख रहे हैं तो thank you so much इफ्तार भेजने के लिए, बहुत अच्छा था सब कुछ।
तो बस अभी हम रोज़ा खोलेंगे, उसके बाद मैं मिलती हूँ आप लोग से। और शाम में जब मैं आप लोग को हॉल दूँगी, जो भी मैंने ख़रीदा है आज मैं वो आप लोग को दिखाने वाली हूँ। तो मैंने ये वॉइस रिकॉर्ड किया था, वॉइस के साथ ही मैं दिखा रही थी, बट कुछ प्रॉब्लम आ गया था। बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही थी बाकी किसी और चीज़ की, इसलिए मैंने सोचा कि मैं वो नहीं सुनाती हूँ आप लोग को। इरिटेशन हो रही थी बहुत ज़्यादा, इसलिए मैं फिर से रिकॉर्ड कर रही हूँ। तो ये कुर्ती पजामा है जो कि आज मेरे हस्बैंड गए थे ज़करिया स्ट्रीट, तो इब्राहिम के लिए लिए हैं। बहुत ही क्यूट लग रहा था, छोटा सा था। और बाकी मैं चूड़ियाँ दिखाती हूँ आप लोग को जो मैंने आज ख़रीदी थी। आ, तो ये रही आ, ये रहा वो सारा डब्बा। और मिनशा अनाबिया के लिए भी मैंने ले लिया था, तो ये अनाबिया का था I think, और एक मैंने मिनशा का भी लिया था, तो दोनों के ड्रेस से मैचिंग करके मैंने लिया था। ये मल्टी कलर मुझे मिल गया था और ड्रेस के साथ भी सही जा रहा था, जो कि वो ईद में पहनने वाली है। तो जैसा कि मैंने बोला था कि मैंने चूड़ी पहले ही ले ली है, क्योंकि वहाँ पे बहुत ज़्यादा भीड़ हो जाती है, इतनी ज़्यादा भीड़ हो जाती है कि पॉसिबल नहीं होता है लेना। और मैंने बोला था कि मुझे मल्टी कलर बहुत ज़्यादा पसंद आया था, मैंने सोचा मेरे बहुत सारे आउटफिट के साथ चला जाएगा, इसलिए मैंने ये वाला लिया था। मल्टी कलर का बैंगल्स था, उसके साथ मैंने चूड़ी भी मल्टी कलर बना लिया था। और आजकल चूड़ी भी बहुत ज़्यादा महंगा हो गया है, सब कुछ ही महंगा हो रहा है, तो चूड़ी भी महंगा हो गया है। तो बस चूड़ी की शॉपिंग भी बहुत ज़्यादा महंगा पड़ गया मुझे। एनीवे, तो मैंने ये एक वाइट वाला भी लिया है, मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था ये वाइट वाला चूड़ी, तो मैंने वाइट वाला भी ले लिया है। आ, मेरा फेवरेट कलर वाइट है और मुझे वाइट कलर के पता नहीं क्यों सब कुछ वाइट ही पसंद आ रहा होता है। तो ये कांच का चूड़ी था जो कि वाइट था, और उसके साथ मैंने एक और चूड़ी वाइट कलर का ही मिक्स किया था, तो मुझे शूट के लिए लगता रहता है और वाइट कलर सब पे ही चल जाता है ऑलमोस्ट, तो बस इसलिए मैंने वाइट भी ले ली थी।
रेडी हो चुके हैं, ज़ूडियो चलते हैं।
ओके गाइस, तो मैं रेडी हो गई हूँ और फाइनली मैं जा रही हूँ ज़ूडियो। तो मैंने आप लोग को इस वीडियो के फर्स्ट में ही बोला था कि मैं ज़ूडियो जाऊँगी और आ गई मैं ज़ूडियो एक्सप्लोर करने के लिए समर कलेक्शन। तो मुझे बहुत ज़्यादा एक्साइटेड था कि समर कलेक्शन कैसा होने वाला है, क्योंकि यहाँ पे I think affordable price में आपको काफ़ी अच्छे कलेक्शन मिल जाएंगे समर के। और ये एक ट्राउज़र दिखा मुझे, बट मुझे वो ट्राउज़र समझ में नहीं आया, उसका जो पहनने वाला इलास्टिक था बहुत ज़्यादा ही अजीब था। आ, मेरे ख्याल से वो बिल्कुल भी आ, क्या बोलते हैं उसको, सेफ़ नहीं था पहनना, कभी भी निकल सकता था, बट it's okay. बाकी आ, ये समर के ड्रेसेस थे जो कि काफ़ी अच्छा लग रहा था, बट मुझे एक ही प्रॉब्लम हो जाती है ज़ूडियो में कि स्लीव जो है बहुत ज़्यादा छोटा होता है, हाफ़ स्लीव होता है। ज़्यादातर मैंने यही देखा है, फुल वाले स्लीव जो होते हैं बहुत कम होते हैं। और मुझे मेरी सिस्टर के लिए लेना होता है और वो लोग फुल स्लीव ही पहनते हैं या फिर थ्री क्वार्टर। मैं भी फुल स्लीव या थ्री क्वार्टर ही पहनना पसंद करती हूँ। इनफैक्ट ज़्यादातर लोग आजकल यही पहनना पसंद करते हैं। I am talking about Muslim. Okay, so बस ज़ूडियो में आ गई थी और यहाँ पे काफ़ी अच्छा कलेक्शन था वैसे समर का। कुछ कुछ एथनिक ड्रेसेस जो थे वो थे फुल स्लीव में, लेकिन ज़्यादातर हाफ स्लीव एंड स्लीवलेस था, तो इसलिए मुझे उतना कुछ समझ में नहीं आया। ओके गाइस, तो मैंने कुछ कुछ एथनिक ड्रेसेस लिया है जो कि मैं आप लोग को हॉल बाद में दूंगी दूसरी वीडियो में, तो आप लोग वो ज़रूर देखना। और अभी मैं इस वीडियो को यहीं पे एंड करती हूँ। I hope आप लोग को ये व्लॉग एंड ज़ूडियो कलेक्शन जो मैंने दिखाया वो अच्छा लगा होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ इस वीडियो को शेयर करिएगा। Thank you for watching, bye guys.